वनस्पतियों की जानकारी देने के लिए हम आपके लिए खेत, खलिहान, जंगल, जहाँ भी जो भी हम संग्रहित कर पाते हैं, जानकारी ले पाते हैं, पहले तो जानकारियों को संग्रहित करना, बाद में उस जानकारी के हिसाब से उन पौधों को, उन वनस्पतियों को ढूंढना अपने आप में एक बहुत ही श्रम साध्य कार्य है। फिर भी जो आप सबका उत्साह है, आप सबने जो हमें प्यार दिया, जो आपने जड़ी बूटियों के प्रति अपनी निष्ठा, भावना और अपने जुड़ाव को व्यक्त किया, उसकी वजह से ही हमें उत्साह और इसके क्षेत्र में और भी कार्य करने के लिए प्रेरणा मिल रही है। इसीलिए हम आपके लिए लाएंगे और भी जानकारियाँ। तो हमारा प्रयत्न है हम प्रतिदिन आपको एक औषधि के विषय में, एक जड़ी बूटी के संदर्भ में कुछ जानकारी दें। तो आज हम बैठे हैं कांटों से परिपूर्ण इस वृक्ष के तले। इसको आयुर्वेद के अंदर बहुत ही औषधीय गुणों से परिपूर्ण माना है। इसमें दो तरह के पुष्प होते हैं, एक पीले फूल वाली होती है, एक सफ़ेद फूल वाली। परंतु दोनों का ही नाम, क्योंकि फूल चाहे पीला हो या सफ़ेद, पर उसके अंदर से निकलने वाला दूध है वह पीला ही निकलता है, इसीलिए शायद इसको स्वर्णक्षीरी कहा गया, स्वर्णक्षीरी या कंचनक्षीरी कहा गया। पर हिंदी में इसको हम कहते हैं सत्यानाशी। इसको ब्रह्मदंडी भी तेलुगु में कहते हैं। हालांकि सत्यानाश का मतलब मैं ये नहीं जानता कि हमने इसको क्यों सत्यानाशी कहा। यह रोगों का सत्यानाश जरूर करता है और आपकी रक्षा करता है। पीछे ड्रॉप्सी की बात चली तो लोगों ने कहा कि खेतों के अंदर, सरसों के खेत के अंदर यह पौधा होता है, इसीलिए ड्रॉप्सी जैसी भयानक बीमारी हो गई। पर मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ, क्योंकि यह पौधा वर्षों से नहीं, हजारों वर्षों से हमारे खेतों में है, खलिहानों में है। न पहले कभी ऐसी बीमारी हुई, न आज अभी बीमारी हो रही है। दूसरे तरह के केमिकल्स और उन सब कारणों की वजह से, उसके अंदर मिलावट की वजह से, सरसों के नाम पर और चीज़ों की देने की वजह से वो बीमारी फैली और हमारे देश के अंदर यह भ्रम फैलाया गया कि इन वनस्पतियों से, हालांकि वनस्पतियां विषैली होती है, परंतु स्वर्णक्षीरी का जो बीज है उसका भी आयुर्वेद के अंदर बहुत सारे औषधीय गुणों के लिए वर्णन है। और दूसरी बात यह रही कि इसके बीज झड़ करके सरसों के बीज के अंदर मिलना बहुत दुस्तर कार्य है। अभी आप देख रहे हैं भयानक कांटे इस वृक्ष के अंदर है। हम जानते हैं कि इसके कुछ बीज बीच में होते हैं, सरसों काटते समय ये कट भी सकता है, परंतु किसान चाह करके भी सरसों के साथ इसको काट करके इसके बीजों को नहीं मिला सकता, क्योंकि हमारा किसान आज भी वह पवित्रता लिए हुए है, उसके अंदर वो भावनात्मक लगाव है, वो हमारी सांस्कृतिक जड़ों से जुड़ा हुआ है, जानबूझ करके वो ऐसा कार्य नहीं कर सकता है। और दूसरी जहाँ तक बात रही कि इसके बीजों की, मैं समझता हूँ कि शायद सरसों के बीज से भी ज़्यादा महंगा आज भी इस स्वर्णाक्षरी का सत्यानाशी का बीज है। तो बीज मिलाने की बात मैं समझता हूँ कि उन लोगों के लिए तो हो सकती है कि जो लोग ये कहते हैं कि गेहूँ पेड़ों में उगता है, उन लोगों के लिए बात सिरे चढ़ सकती है। जो खेत से, खलिहान से और ज़मीन से जुड़ा हुआ कोई भी व्यक्ति इस बात को स्वीकार नहीं कर सकता है। तो मैं आपको जानकारी दे रहा था सत्यानाशी यानी कि सब रोगों का नाश करने वाला, सत्यानाश करने वाला एक ऐसा पौधा, उसके संदर्भ में। तो यह अत्यंत रक्तशोधक है, रक्त संबंधी जितने भी विकार हैं उनका यह सत्यानाश करता है। यह आपके नेत्र रोगों के लिए, आपके प्रमेह रोगों के लिए, धातु रोग के लिए और आपकी कमजोरी के लिए और आपकी नपुंसकता के लिए यह सत्यानाश करने वाला है। इसीलिए शायद हमने इसका, परंतु बहुत कांटों से परिपूर्ण यह पौधा है जिसको बोलते हैं हम सत्यानाशी। तो आइए और इसके विषय में हम आपको बताते हैं कि हम किस तरह से किन-किन रोगों में प्रयोग कर सकते हैं इस सत्यानाशी का। तो स्वर्णाक्षरी, विशेष करके मैं एक घटना का उल्लेख करना चाहूँगा। हमारे श्रद्धेय वैद्य बलराम जी आज इस दुनिया में नहीं रहे, जिनके आशीर्वाद से हमें आयुर्वेद का जो मूल जो ज्ञान है, जो एक शिक्षा है, वह ग्रहण करने का हमें मौका मिला। तो श्रद्धेय वैद्य बलराम जी ने एक वो प्रयोग इसके विषय में कराते थे, बहुत ही कारगर प्रयोग था। वो ये है कि जैसे अभी सीजन है तो सीजन में जब सत्यानाशी के पौधे खड़े मिलते हैं सब सड़कों पर, तो इसके दूध को निकाल करके आप उस समय पर दूध को संग्रहित करें। इसके अंदर जो पीला पीला दूध निकलता है उस दूध को आप इकट्ठा करें। दूध को इकट्ठा करके फिर उस दूध के अंदर आप रुई को भिगो दें, अच्छी तरह से भिगो दें। भिगोने के बाद में उसको आप उसकी बत्ती बना लें। रुई की बत्ती बना करके जिस तरह से आप बाती जलाते हैं उस तरह से उसकी बत्ती बना करके, और उसमें गाय का शुद्ध घी होना चाहिए। शुद्ध घी में आप उसको दीपक बना लें। दीपक बना करके, हालांकि इस दूध को आप दो तीन चार बार यदि सुखा देते हैं उसके अंदर, रुई के अंदर, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो उसका काजल तैयार करें। ये काजल आपके आँखों के लिए, नेत्र रोगों के लिए यह एक अमृत औषध है। छोटे बच्चों में जैसे आप काजल लगाती हैं या बड़े भी लोग लगाते हैं, हालांकि आज काजल लगाने की फैशन की जगह दूसरे बहुत सारे फैशन आ गए हैं, फिर भी काजल के रूप में आप ज़रूर इस काजल का प्रयोग करिए। काजल बनाने की विधि हमारी माताएं बहनें जानती हैं। निश्चित रूप से आप लोगों को बुजुर्ग का सम्मान करना चाहिए इस रूप में कि बहुत सारी जानकारियाँ वो आपके पास नहीं है, जो हमारी बुजुर्ग माताएं बहनें और हमारे बुजुर्ग, हमारे पितृतुल्य, हमारे दादा नाना, इस तरह के जो लोग हैं उनके पास जो जानकारी है।